हेलो दोस्तों तो कैसे हैं आप सब आज हम जिस ट्रिक की या जिस टॉपिक की बात करने जा रहे हैं वो है बॉडी फ्लूट्स एंड सर्कुलेशन चैप्टर से फॉर्मड एलिमेंट्स में लीकोसाइट्स तो आज हम इसको डिसकस करेंगे तो कौन सा चैप्टर है हमारा बॉ सबसे इंपॉर्टेंट है वह हमारा लिउकोसाइट्स एक और डव्यूबीशी इस वाइट ब्लॉट शेल्स ठीक है दोस्तों तो वाइट ब्लॉट सेल्स के बारे में फर्दर डिवाइड होता है दो तरीके से एक तो हमारा बहुत ही इसको कैसे याद रखा में था मैंने मै अब को बताता हूँ इंडिया में वाइफस अपने हस्वेंट को दो तरीके से बुनाती है जी सुनते हो डेटीस ग्रेणूलो साइट्स एक या फिर ऊफिर चसुनते हो अलग-अलग अपनी पृफरेंस होती है ए ग्रेनुलोसाइट्स तो अलग अलग प्रेफरेंस के साब से हम बुलाते हैं जी सुनते हो ए जी सुनते हो ग्रेनुलोसाइट्स ए ग्रेनुलोसाइट्स दो टाइप्स की होगी दोस्तों हमारी अब हम फर्दर इसको डिवाइड करेंगे इसमें तीन टाइप्स आजाती है न्यू न्यूट्रोफिल्ज। थीक है दोस्तों सेकेंड आता है यह योंसीनौफिल्ज। थर्ड आ जाती है बेसोफिल्स जिस ओर्डर में NCIT ने बताया मैं आपको उसी ओर्डर में बता रहा हूं बिल्कुल इस सेड आ जाती है लिंफोसाइट इसके अंडर और दूसरी आ जाती है मोनो जाती है म्हांननि जो हमें चैनलो में लिंफोसाइट जो मोनोसाइट इसमें तीन है γि से 10的 होती है कि यह कितने जो टोटल डव्यूबीसी जाओ उसमें से कितने परसेंट न्यूट्रोफिल से इस यूनोफिल से लिम्फोसाइट से मोनोसाइट से तो इसको हम एक बार देख लेगते हैं और याद करने का तरीका यह बता देता हूं मैं आपको कि अबेंडनेंस का ओर कैस से याद रखेंगे 60 to 65 % है इससे कम इससे ड़ाजेए यह 20 to 25 % है फिर इससे कम 2 to 3 % यह है हमारा और मोनोसाइट से हमारे 68 % है बेसोफिल से सबसे कम 0.5 तू 1 परसेंट है इसका दोस्तों एक तरीका तो बहुत असान है इसको आडर में याद रख लीजिए न्यूट्रोफिल लिम्फोसाइट हमने ऐसे टेबल मनाया ना तीन इधर दो इधर एंसेटिक अकोरी न्यूट्रोफिल्स लिम्फोसेट्स मोनोसिस्ट मतलब वन